हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कुमार बेस्ट इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा जैव अणु के बारे में दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे बायोमोलिक्यूल के बारे में। इससे पहले दोस्तों आपको पार्ट नंबर एक में हमने इसका पार्ट नंबर एक कराया है, भाग एक कराया है। वहाँ पर दोस्तों आप बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको पार्ट नंबर टू में भी दोस्तों बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपके बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप आराम से दोस्तों दोनों पार्टों को देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, शुरू करने के पहले छोटी सी दरख्वास्त भी करना चाहेंगे, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा दोस्तों, ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको प्रथम प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आराम से। आप देखिए एक कॉपी और पेन आप निकाल लेंगे दोस्तों, ताकि आपको जो भी क्वेश्चन मिलेंगे उन सभी को दोस्तों आप नोट करते रहेंगे। और यदि आपने दोस्तों पार्ट नंबर वन ना देखा हो तो आप उसे आप नीचे लिंक से जाके देख सकते हैं दोस्तों, वहाँ से आप यहाँ पर हमने शेयर किया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है, मानव शरीर में संश्लेषित हो सकने वाला एमीन कौन सा वाला है? मानव शरीर में दोस्तों कौन सा वाला एमीन इनमें से संश्लेषित हो सकता है आपको बताना है। लाइसिन होगा, हिस्टिडीन होगा, विलीन होगा, एलानिन होगा। ये दोस्तों आपका एलानिन हो जाएगा, जो कि दोस्तों आपका संश्लेषित हो सकता है। ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, अल्फा एमिनो अम्ल जिसमें एरोमेटिक पार्श्व श्रृंखला होती है कौन सा वाला है? दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका पहले एमिनो अम्ल का थोड़ा सा आपको स्ट्रक्चर पता होना चाहिए दोस्तों, उसके आधार पर आपको पता लग पाएगा। इसका होता है दोस्तों आपका एक कार्बन सेंटर में होता है दोस्तों, एक आपका C double O H group होता है, एक आपका एन एच टू ग्रुप होता है दोस्तों, और एक आपका यहाँ पर एच हो गया, और यहाँ पर दोस्तों आपका आर डैश होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यदि आपका आर होगा तो आर का मतलब आपका दोस्तों एरोमेटिक है, एलिफेटिक है। एलिफेटिक का मतलब दोस्तों आपका जो आपके सिंपल वाले होते हैं, जो आपके लीनियर होते हैं दोस्तों, और आर डैश का मतलब आपका हो गया एरोमेटिक। एरो एरिल आपका जो समूह होता है दोस्तों आपका कैसा होता है, वो आपका सर्कल के टाइप का होता है। मान लीजिए आपका इस प्रकार का, मान लीजिए आपका आर और फिर एक सर्कल में आपका इस प्रकार से बना है, तो ये दोस्तों आपका क्या कहलाता है, एरिल कहलाता है। तो इस प्रकार का समूह दोस्तों यदि आपका जुड़ा रहेगा तो आपका एरोमेटिक कहलाता है। यदि आपका सिंपल दोस्तों एल्किल जुड़ा रहेगा, एल्किल में आपका C H two C H three जो भी आपका है, तो ये दोस्तों क्या होगा, ये आपका एलिफेटिक होगा। तो यहाँ पर आपको एरोमेटिक वाला बताना है, ये आपका प्रो प्रोलीन होगा या फिर टायरोसिन होगा या वेलिन होगा या ट्रिप्टोफेन होगा। ये दोस्तों आपका ट्रिप्टोफेन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चौथा वाला सही हो जाएगा दोस्तों, जो एक एरोमेटिक श्रृंखला वाला है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एमिनो अम्लों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। आपको दोस्तों यहाँ पर देखिए एमिनो एसिडों के बारे में नीचे कथन दिए हैं दोस्तों, उनमें से आपको बताना है कौन सा वाला गलत है। ये सभी प्रोटीनों के घटक होते हैं, बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि प्रोटीनों प्रोटीन जो आपके होते हैं दोस्तों एमिनो एसिडों से ही मिलकर बने होते हैं। आपको पता होगा बीस एमिनो एसिड हमारे शरीर में होते हैं दोस्तों, उन्हीं के आधार पर बने होते हैं। अगला यहाँ पर देखिए, ये सभी उच्च गलनांक वाले होते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि इनका गलनांक दोस्तों बहुत ही उच्च होता है। अगला यहाँ पर देखिए, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले एमिनो अम्लों का डी विन्यास होता है। ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए नेचुरली जो आपके पाए जाते हैं दोस्तों उनका डी विन्यास नहीं होता। ऑप्शन नंबर आपका जो आपका तीसरा वाला है बिल्कुल गलत है दोस्तों। डी विन्यास का मतलब दोस्तों आपका क्या होता है, एक प्रकार से दोस्तों जिनमें आपका ऑप्टिकल प्रॉपर्टी पाई जाती है दोस्तों, उनमें आपका डी विन्यास और आपको एल विन्यास देखने को मिलता है। और चौथा वाला क्या है दोस्तों, इनके अभिलाक्षणिक आइसो इलेक्ट्रिक बिंदु होते हैं। ये बिल्कुल आपका सही है दोस्तों, इनके आपके अभिलाक्षणिक आइसो इलेक्ट्रिक बिंदु होते हैं। तो ये तीन आपके सही हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एमिनो अम्ल निम्न में से किसके निर्माण की इकाई होती है? दोस्तों आपको बताना इनमें से कौन सा वाला है जिनका निर्माण दोस्तों एमिनो एसिडों के द्वारा होता है। कार्बो कार्बोहाइड्रेट होंगे या प्रोटीन होंगे, वसा होगी, विटामिन होंगे। ये दोस्तों आपको पहले बताया जा चुका है, प्रोटीनों का निर्माण दोस्तों एमिनो अम्ल के एकलकों के द्वारा होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका दो वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एंजाइम होते हैं। एंजाइम क्या होते हैं दोस्तों, आपको पता होगा एंजाइम जो हमारे शरीर में अलग अलग प्रकार से दोस्तों रिएक्शन के लिए काम में आते हैं। तो आपको बताना दोस्तों एंजाइम होते क्या हैं, तेल होते हैं, वसा अम्ल होते हैं, प्रोटीन होते हैं, खनिज होते हैं। ये दोस्तों ये भी एक प्रकार से प्रोटीन ही होते हैं। ऑप्शन नंबर आपका तीसरा वाला सही हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि दोस्तों ये भी आपके एमिनो एसिडों से ही मिलकर बने होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? आपको दोस्तों विटामिन बी वन का नाम बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपके विटामिन होते हैं वो भी दोस्तों एक प्रकार से क्या होते हैं, जैव अणु होते हैं दोस्तों, जो कि हमारे शरीर में विकास के लिए या फिर विन्यास के लिए कहें दोस्तों, या फिर आप कहें रोगों की क्षमता बढ़ाने के लिए दोस्तों, रोगों से लड़ने की कार्य में आते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, विटामिन में आपका जो बी वाला होता है दोस्तों वो आपका कॉम्प्लेक्स होता है। कॉम्प्लेक्स मतलब जटिल होता है दोस्तों, और एक घुलने के बाद में अलग अलग प्रकार के विटामिन देता है, जिनमें आपका बी वन हो गया, बी टू हो गया, ये आपका दोस्तों बी ट्वेल्व तक होते हैं। अलग अलग इनके नाम हैं, बी ट्वेल्व तक दोस्तों आपके चलते हैं। तो इनमें आपका दोस्तों प्रॉपर बी वन का पूछा गया है। तो बी वन का दोस्तों आपका यहाँ पर क्या होगा, जिसे आप थायमिन कहते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको नाम ही पूछा गया तो आपका थायमिन ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका तीसरा वाला सही हो जाएगा दोस्तों। और वैसे दोस्तों एस्कॉर्बिक एसिड किसका नाम होता है, ये दोस्तों आपका विटामिन सी का नाम होता है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों इनके आधार पर इनकी कमियों के पता होने चाहिए आपको। बी वन की कमी से दोस्तों आपका बेरी बेरी रोग होता है, और विटामिन बी बी टू की कमी से दोस्तों आपका त्वचा रोग होता है, और विटामिन बी ट्वेल्व से दोस्तों आपका एनीमिया होता है। तो ये मुख्य रूप से दोस्तों आपके तीन आते हैं बी में, तो इन तीनों को आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, मानव शरीर में निम्न में से किसका निर्माण नहीं हो सकता है? मानव के शरीर में दोस्तों इनमें से किसका वाला निर्माण नहीं हो सकता आपको बताना है। एंजाइम का, डीएनए का, या विटामिन्स का, या फिर हार्मोन्स का। ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए विटामिन्स का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका तीसरा वाला सही हो जाएगा। विटामिन दोस्तों हम बाहर से लेते हैं, आपको पता होगा, इनका निर्माण दोस्तों हमारे शरीर के अंदर नहीं होता। अलग अलग प्रकार के खाद्य पदार्थों से दोस्तों हम इनका यहाँ पर सेवन करके इनको लेते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। और चीज़ें दोस्तों हमारे शरीर में बनती रहती हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, कैल्सीफेरोल कहलाता है। आपको बताना है दोस्तों कैल्सीफेरोल किसका नाम है, विटामिन ए का, विटामिन बी का, विटामिन सी का, विटामिन डी का। ये दोस्तों आपका विटामिन डी का हो जाएगा। और एक क्वेश्चन आपका दोस्तों ज़रूर आता है विटामिन के आधार पर, आप ध्यान रखेंगे। और वैसे दोस्तों अभी अभी आपने विटामिन सी का नाम भी देखा, एस्कॉर्बिक एसिड दोस्तों, जो कि आपका विटामिन सी का नाम होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग। विटामिन ए की कमी से दोस्तों कौन सा वाला रोग होता है आपको बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए विटामिन ए भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है दोस्तों। इसकी कमी से हमारे शरीर में ग्रोथ रुक जाती है, विकास रुक जाता है दोस्तों। अब देखिए इसकी कमी से मुख्य रूप से क्या रोग होता है, स्कर्वी होता है, बेरी बेरी या रतौंधी या फिर अरक्तता। ये दोस्तों आपके यहाँ पर होता है रतौंधी। ऑप्शन नंबर आपका तीसरा वाला सही हो जाएगा दोस्तों।
जो कि दोस्तों क्या होता है, एक प्रकार से आंखों का रोग होता है दोस्तों। इसमें आंखों में आंखें कम दिखाई देती हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका तीन वाला सही हो जाएगा। और स्कर्वी दोस्तों आपको पता है विटामिन सी की कमी से होता है दोस्तों, जो कि दांतों में खासतौर पर होता है। इससे दोस्तों हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और साथ ही साथ मसूड़े भी दोस्तों सूजने लगते हैं, उनसे खून निकलने लगता है। और बेरी बेरी दोस्तों आपको बता दिया हमने बी वन की कमी से होता है। और अरक्तता दोस्तों, और वैसे ही दोस्तों अरक्तता का मतलब क्या है, मतलब रक्त की कमी, अर्थात दोस्तों एनीमिया। तो एनीमिया आपको बताया हमने बी ट्वेल्व की कमी से होता है। तो ये सब आप नोट करते रहेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा वाला विटामिन स्कर्वी रोग के लिए उत्तरदायी है। अभी अभी आपको बताया दोस्तों, जो आपका स्कर्वी रोग होता है, जो कि दोस्तों क्या होता है, दांतों से संबंधित होता है दोस्तों, और इसमें मसूड़े फूलते हैं, रक्त निकलता है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं दांतों की। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए विटामिन सी की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर दो वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एस्कॉर्बिक अम्ल है, ये भी आपको बताया जा चुका है, प्रोटीन है, एंजाइम है, हार्मोन है, विटामिन है। ये दोस्तों आपका विटामिन सी का नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, बंध्यारोधी विटामिन कौन सा है। बंध्यारोधी मतलब दोस्तों जिससे बंध्य रोग नहीं होता वो वाला विटामिन कौन सा वाला है, विटामिन डी, विटामिन बी समूह, या फिर विटामिन ई, या फिर विटामिन ए। ये दोस्तों आपका विटामिन ई होता है। ऑप्शन नंबर आपका तीसरा वाला सही हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जब विटामिन ई की कमी होती है दोस्तों तो शरीर में हमारी पेशियों में में बंध्य रोग होता है दोस्तों। तो आपको याद रखना है, तो बंध्यारोधी कौन सा वाला हो जाएगा, विटामिन ई हो जाएगा। अगला अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, वसा के साथ में आंत के द्वारा अवशोषित होने वाले विटामिन कौन से वाले हैं। वसा के साथ में दोस्तों आंत के द्वारा कौन से वाले विटामिन हमारे अवशोषित होते हैं दोस्तों, एब्जॉर्ब होते हैं। ए और डी होंगे, बी और सी होंगे, ए और सी होंगे, बी और डी होंगे। ये दोस्तों आपके ए और डी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर आपका पहला वाला सही हो जाएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण है, ए और डी दोस्तों एब्जॉर्ब होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, बायोटीन ईस्ट में पाया जाने वाला कार्बनिक पदार्थ है, इसे अन्य किस नाम से जाना जाता है। बायोटीन दोस्तों आपको बताना है कौन सा वाला यहाँ पर ईस्ट में पाया जाता है दोस्तों, मुख्य रूप से इसका स्रोत है ईस्ट। तो इसमें दोस्तों आपको बताना है क्या नाम है इसका, अन्य नाम आपका क्या है बताना है। विटामिन एच होगा या फिर विटामिन के होगा, विटामिन ई होगा, विटामिन बी ट्वेल्व होगा। ये दोस्तों आपका विटामिन एच कहलाता है। ऑप्शन नंबर आपका पहला वाला सही हो जाएगा दोस्तों, विटामिन एच। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, वह विटामिन जो न तो जल में और न ही वसा में घुलता है कौन सा वाला है। दोस्तों यहाँ पर देखिए जल में और वसा में दोनों में ही न घुलने वाला विटामिन आपको बताना है दोस्तों। बायोटीन होगा, थायमीन होगा, कैल्सीफेरॉल होगा या फिर ये सभी होगा। ये दोस्तों आप यहाँ पर देखिए बायोटीन हो जाएगा दोस्तों, जो कि आपने पढ़ा अभी अभी, विटामिन एच जो आपका होता है दोस्तों, ये आपका वसा में और जल में दोनों में ही नहीं घुलता दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका पहला वाला सही हो जाएगा। और थायमीन दोस्तों जो कि आपका विटामिन बी है, बी वन है, ये दोस्तों आपका घुलनशील हो, घुलनशील होता है। और वैसे दोस्तों आपका कैल्सीफेरॉल भी दोस्तों आपका घुलनशील होता है, जो कि आपका विटामिन डी है दोस्तों। तो आप नाम याद रखेंगे कैल्सीफेरॉल दोस्तों, विटामिन डी।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्न में से प्यूरिन व्युत्पन्न है। दोस्तों यहाँ पर देखिए प्यूरिन से क्या व्युत्पन्न होता है दोस्तों, अर्थात क्या पैदा होता है आपको बताना है। आपको दोस्तों पहले समझना पड़ेगा प्यूरिन क्या है। आपको पता होगा दोस्तों हमने डीएनए के बारे में आपको बताया था पिछले वीडियो में भी। डीएनए जो कि दोस्तों आपका क्या है, एक न्यूक्लिक एसिड है दोस्तों, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड आप कहते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या होता है, तीन चीज़ें होती हैं दोस्तों मुख्य रूप से। एक आपका होता है नाइट्रोजनिक क्षार, एक आपका होता है दोस्तों पेंटोज शर्करा, और एक आपका होता है दोस्तों फास्फोरिक अणु दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए इनमें से दोस्तों आपको एन जो आपका होता है, एन जो आपका क्षार होता है दोस्तों, तो आपका देखिए जो आपका एन क्षार होता है दोस्तों, नाइट्रोजनिक क्षार होता है, उसमें मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, जिनमें दोस्तों आपका एक आता है प्यूरिन दोस्तों, जो आपकी जो कि आपको यहाँ पर दिया है प्यूरिन आता है, और एक आपका आता है दोस्तों पिरीडीन, पिरीडीमीन आता है, एक आपका पिरीमिडीन, आप याद रखेंगे इनको। तो इनमें दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए दो, इनसे दोबारा फिर दो व्युत्पन्न होते हैं दोस्तों, जो कि आपके यहाँ पर दिया व्युत्पन्न लिखा है। तो प्यूरिन से दोस्तों जो आपके होते हैं उनमें आपका एक ग्वानिन है दोस्तों, और एक आपका यहाँ पर आता है एडिनिन। तो ग्वानिन और एडिनिन आपका जी और ए से आप रिप्रेजेंट करते हैं इनको शॉर्ट में। तो एडिनिन और ग्वानिन आपका हो गया दो। और वैसे दोस्तों आपका जो पिरिमिडीन होता है दोस्तों उससे क्या होते हैं, उससे दोस्तों आपके साइटोसिन और थाइमिन होते हैं। साइटोसिन आपका सी से आप रिप्रेजेंट करते हैं और थाइमिन दोस्तों आप टी एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो चारों ही दोस्तों आपको पता होने चाहिए। तो यहाँ पर आपका देखिए प्यूरिन का कौन सा वाला दिया है दोस्तों, यहाँ पर आपको प्यूरिन का दोस्तों आपको ग्वानिन दिया है, तो ऑप्शन नंबर आपका दो वाला सही हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, डीएनए की द्विकुंडली संरचना का कारण क्या है। आपको बताना है दोस्तों डीएनए में जो आपकी दो द्विकुंडली दोस्तों संरचना पाई जाती है उसका मुख्य रीज़न क्या है। आपने देखा दोस्तों डीएनए जो आपका होता है इस प्रकार से बना होता है, इस प्रकार की संरचना होती है दोस्तों। तो इसमें क्या रीज़न है इसका जो आपकी द्विकुंडली पाई जाती है दोस्तों, आपको बताना है इसका क्या रीज़न है। इसका रीज़न यहाँ पर दोस्तों आपका स्थिर विद्युत आकर्षण होगा, वांडरबाल बल होगा, या फिर द्विध्रुव द्विध्रुव अन्योन्य क्रियाएं होगा, या हाइड्रोजन बंध होगा। इसमें दोस्तों आपका यहाँ पर होता है आंतर आणविक दोस्तों हाइड्रोजन आबंध होते हैं, ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला सही हो जाएगा। इसमें दोस्तों आपके लगातार बंध पाए जाते हैं दोस्तों जो आपके एच एच के बीच में होते हैं, तो इनको दोस्तों आप हाइड्रोजन बंध बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर चौथा वाला सही हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, डीएनए में पाए जाने वाले पिरिमिडीन क्षार होते हैं। अभी अभी दोस्तों आपने यहाँ पर देखिए क्या पढ़ा था दोस्तों, अभी आपने प्यूरिन से का पढ़ा था, अब आपका आ गया पिरिमिडीन का। आपको बता दिया दोस्तों हमने चार पाए जाते हैं। तो पिरिमिडीन के भी तो आपके दो होते हैं दोस्तों, इनमें आपका साइटोसिन और एडिनिन होगा, या साइटोसिन तथा ग्वानिन होगा, या साइटोसिन तथा थाइमिन होगा, या साइटोसिन तथा यूरेसिल होगा। ये दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा थाई, यहाँ पर साइटोसिन तथा थाइमिन दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला सही हो जाएगा। वैसे दोस्तों कभी आपका आरएनए का आता है तो आरएनए में क्या होता है दोस्तों, बिल्कुल आपका डीएनए की तरह सारे होंगे दोस्तों, केवल एक आपका बदल देंगे आप। जहाँ पर आपका दोस्तों आपने थाइमिन देखा वहाँ पर आपका आ जाएगा यूरेसिल दोस्तों, यूरेसिल आपका आ जाएगा थाइमिन की जगह पे, और बाकी दोस्तों आपके बिल्कुल वही रहेंगे आरएनए में भी दोस्तों, तो ये आपको पता होनी चाहिए।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा अंग फाइट या फ्लाइट हार्मोन स्रावित करता है? आपको इनमें से बताना दोस्तों कौन सा अंग यहाँ पर होगा जो फाइट अथवा फ्लाइट हार्मोन को स्रावित करेगा। ये हार्मोन है क्या दोस्तों, पहले आप समझिए। जब भी दोस्तों तनाव की स्थिति होती है या फिर आप कहें दोस्तों टेंशन की स्थिति होती है, अटैकिंग सिचुएशन होती है दोस्तों, वहाँ पर एक हार्मोन रिलीज होता है दोस्तों बॉडी में, वो होता है दोस्तों आपका फाइट या फिर फ्लाइट आप कहते हैं इसे। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए किसके द्वारा निकलता है, एड्रीनेलिन के द्वारा या फिर एड्रीनल के द्वारा या पिट्यूटरी के द्वारा या वृक्क के द्वारा। ये दोस्तों आपका एड्रीनल के द्वारा निकलता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका दोबारा सही हो जाएगा, जो कि दोस्तों एक अंतर्स्रावी ग्रंथि होती है, जो कि एक ग्लैंड होती है दोस्तों, तो इससे निकलता है। और ये कहाँ पर पाई जाती है, ये आपके दोस्तों वृक्कों के ऊपर से गुर्दों के ऊपर दोस्तों पाई जाती है और ये तनाव के समय में हार्मोन को रिलीज करती है। तो ऑप्शन नंबर दोबारा सही हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्न में से किस हार्मोन में आयोडीन होती है? आपको इनमें से बताना दोस्तों कौन से वाले हार्मोन में आयोडीन पाई जाती है। ये टेस्टोस्टेरोन में या फिर एड्रीनेलिन में या फिर थायरोक्सिन में या इंसुलिन में। ये दोस्तों आपका थायरोक्सिन में पाई जाती है दोस्तों। ऑप्शन नंबर दोबारा सही हो जाएगा। थायरोक्सिन दोस्तों जो कि एक प्रकार से उपापचय का कार्य करता है दोस्तों, और भी बहुत सारे कार्य करता है, तो इसमें दोस्तों आयोडीन पाई जाती है। ऑप्शन नंबर आपका तीन वाला सही हो जाएगा। तो ये रहे दोस्तों आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपने यहाँ पर देखे, उम्मीद आपको अच्छे लगे होंगे और सभी क्वेश्चन दोस्तों आप तैयार कर लेंगे। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों आप जरूर लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपको दोस्तों सभी लोगों को पहुंचे और लगातार आप हमारे साथ भी बने रहेगा दोस्तों। अगले वीडियोज़ में आपको नए क्वेश्चन को कराएंगे। जय हिंद, जय भारत।